तो आज मैं आप लोगों को एग रिलीज़ होने के ज़्यादा से ज़्यादा सिम्टम्स बताने वाली हूँ। जब एग रिलीज़ होता है, जिसे हम कहते हैं Ovulation, ये Ovulation आपके महीने के बीच के दिनों में होगा, यानी कि ओवरी से आपके एग रिलीज़ होगा और फेलोपियन ट्यूब तक पहुंचेगा। जब फेलोपियन ट्यूब तक एग आता है तभी वो स्पर्म के साथ फर्टाइल कर पाता है। तो इसका डेट यानी इसके सिम्टम्स को जानने के लिए बहुत ज़्यादा महिलाओं को उत्सुकता होती है। डेट की बात करें तो आपके महीने के बीच के दिनों में होगा। तो अगर आपको नहीं पता चल रहा है कि कैसे आपका एग रिलीज़ हो रहा है और कब आपको कंसीव करने के लिए ट्राई करना चाहिए, तो इन सिम्टम्स पे ज़रूर से ज़रूर ध्यान दें। सबसे पहला सिम्टम्स होता है आपके सर्विक्स के पोजीशन को लेके। उस वक्त सर्विक्स का पोजीशन जो है मिडिल में होता है, बिल्कुल आपके मध्य में होता है, बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं होता है, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं होता है। और सर्विक्स खुला होता है, यानी बच्चेदानी का मुँह खुला होता है और काफ़ी सॉफ्ट होता है। तो आप सेल्फ एग्जामिन के द्वारा भी पता कर सकती हैं कि आपका बच्चेदानी का मुँह खुला है, Ovulation होने वाला है। दूसरा जो चीज़ है आपके डिस्चार्जेस को लेके कि उस वक्त आपके जो डिस्चार्जेस हैं यानी सर्वाइकल म्यूकस जो है वो निकल रहा है, वो काफ़ी स्टिकी होगा, काफ़ी ज़्यादा चिपचिपा होगा। अगर बात करें तो बिल्कुल आपके अंडे के उजले सफ़ेद पारदर्शी पदार्थ के जैसा लगेगा। तो इस तरीके से ये कुछ देखने में ऐसा लगता है, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में निकलता है डिस्चार्जेस और काफ़ी ज़्यादा चिपचिपाहट होती है उसमें, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेचेबिलिटी होती है। अगर दो उंगलियों के बीच में आप रखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच होगा। तीसरा जो है, कई महिलाओं को नोजिया यानी उबकाई जैसा या फिर सिर में दर्द जैसा महसूस होता है। उस वक्त आपके मूड्स काफ़ी अच्छे होते हैं, हैप्पी हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, इसलिए मूड स्विंग्स नहीं होता है। टेम्परेचर, बॉडी बेसल टेम्परेचर में हल्का सा चेंज आएगा, जैसे कि आधा डिग्री या एक डिग्री का चेंज आपको मिलेगा। राइजन अप होगा, थोड़ा सा बढ़ेगा टेम्परेचर बॉडी का। तो ये बिल्कुल फीवर के जैसा नहीं होता है कि आप तुरंत जान जाएंगे कि आपके बॉडी बेसल टेम्परेचर में चेंज हुआ है। कई महिलाओं को पेट के लेफ़्ट या राइट साइड हल्का सा क्रैम्प महसूस होता है। लेफ़्ट या राइट साइड इसलिए कि जिस भी फेलोपियन ट्यूब में आने वाला होता है, जिस भी ओवरी से एग रिलीज़ होता है, उस साइड आपको हल्का सा क्रैम्प महसूस होगा, जिसे हम कहते हैं Ovulation क्रैम्प। तो इससे भी आप जान सकती हैं कि आपका एग रिलीज़ होने वाला है। तो कुछ इस तरीके से आपको Ovulation के सिम्टम्स मिलेंगे। लिबिडो काफ़ी इंक्रीज़ होगा, लिबिडो यानी कि फिजिकल रिलेशन के प्रति काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन होगा। तो I hope कि आप Ovulation के सिम्टम्स को समझ गई होंगी। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।